मेरे प्यारे बच्चों आज मैं आपको क्लास 10 स्टेटिक्स चप्टर नम्मर 14 सैंक की पार्ट का वीडियो लेके आया हूँ इसके पहले वीडियो में अभी तो इंग्ले से क्लास चल रहा था अभी आपको मेरे प्यारे बच्चों इसके पहले वीडियो हमने 14.1 और 14.2 को देखा था माध्य और बहुलक हमने आपको निकालना सिखाया था आज जो नया टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है माध्धिका क्या है आपको माध्य का 14.3 माध्यका चप्तर के बारे हमें पढ़ना है कि माध्यका सबसे पली बात होता क्या है इसकी विशे में थाउस समझ लेते हैं अरिवा समझें यह आपका माध्यका है पेज नेमर 304 तो माध्यका चप्तर के अंदर माध्यका के नाम से आपको क्या समझने आ रहा है माध्यका का मतलब ही होता है बीच वाला माध्यका माध्यका मध्य नहीं उसके माध्यके बारे हम बात बोलते हैं तो मिडीन के करम में सबसे पहले कुछ सुत्र है इसके पिसे में समझ लेते हैं मिडीन में क्या क्या होता है कैसे होता है इसके बारे इंसाम जानने का प्रयास करेंगे मिडीन क्या है कैसे निकालते हैं इसमें जितने भी डेटाएं होती है किस रूप में कारे करता है है इसके बीदिए में समझ दे का प्रयात मुझे दुसरा आपकोбо जिकटिव के संक्या वाला सवाल आएगा ऐसे उसमें लिखा रहेगा ऐसा शंतक रिखा होगा ऐसा मा दिखा बना ओका दूसरा अको टेवल वाला यहां और तिसरा आपको अंट्राल वाला हो तीम तरह कि आपको सवाल दिखने को मिलेगा तो मेरे गारे बच्चों इसके अंदर जंदली को देखना होता है कि इस टाइब के सवाल आपको मिलेंगे देखने के लिए इस टाइब क्यों है सबसे पहले हम इस टाइब के सवाल देखेंगा प्रयास करते हैं कि कैसे हम सॉल्ट करते हैं तो बच्चों इसके अंदर सबसे पढ़ी से संख्या लिखी होगी इन संख्याओं में क्या देखेंगे कि सबसे पहला काम है आपको करना की चर्थे क्रम में करना है जब भी आप संख्या देखो तो दी गई संख्याओं को क्या करना है आपको चर्थे क्रम में करना है चर्थे ोा, तीन, छेस, रॉपन है, सबसे है इन संख्याओं को क्या निकलना है, आ läuft तो CHRIS fils निकालना है, तो हमें कैसे क्या लिएगे, तो सबसे पहला काम है दी गई संख्याओं को चर्थे करम में करो, क्या करो? दी गई संख्याओं को आप चर्थे करम में करो, तो दो पाच चर्थे करम समस्ते है ना, तब सबसे चोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर पर आथ को एक शूकर चांख्याओं को सबसे प्राइब करना वह दरे कि अवसी करणा हमें अनुध़ को सबसक्छे करना शबी। सब्सक्राइब कर दिया है तो मेरे प्यारे बच्छों यहां के सवाल में हम देख रहे थे यहां पर हमने यह पाया है कि सबसे पहले सब्सक्राइब कर दिया दो तीन चार पांच शे साथ आठ्या अब देखना आपको इस शुत्र भी बोलता है अगर समसंख्या हो यहां प्लूमा पद का और सत्मा निकाल दीजे निकल जाएगा और विशम संख्या रहे मतलब गिंती म संख्या मिलेगी उन दुनों संख्याओं को जोड़के दो से भग दो बुख काता है एन प्लस वनवा पद का और विशम संख्या रहे एन प्लस वनवा टूबा पद का अवलोखन ऐसा जाएं दीजे क्या खाता है किताब यह वही जो मैं बोल रहा हूं लेकिन में मोटे भास आज बेच वाला पांच हो गया क्योंकि माध्यक का मतलब ही होता है बीच वाला प्लस वन प्लस वन बटे तूबा बद का वलोकन तो कितना एक दो तीन चार पांच सब्सक्राइब निकाल रहे हैं तो सबसे पहला काम आपका है कि दी गई संख्याओं को सबसे पहले आप वी फारी चने उसे हो गया और च यहाहाइWA कि नançश्राइब ने सबसे आफेकाईब आर पांच सबसे परने संख्या को चलते करो और उसके बाद संख्या वीच में दो संख्या आएगी जो हो और यदि घुशन संख्या हो तो इस वाली आपको संख्या मिलेगा उन संख्या और केँगे हम बीच बाले लेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा निकल जाएगा संख्या माद्य निकल जाएगा आरे बातन में उसके बाले संख्या होती ही एक चीज होता है संचाई आविर्ती क्या कुछ भी आविर्ति चड़ते करम में होगा या उतरते करम में होगा कि इससे हम क्या बोलेंगे संच्चाई आविर्ती बोलें संख्या लिखा हुआ 2, 4, 5, 8, 3, 6, 8, चड़ रहा है, यह उतर गया, पिजड़ गया, मिले मिछ से है, मतलब यह संचाई आवरती नहीं है, लेकिन देखी शीर संक्या रेखा लीजी, 2, 3, 4, 5, 6, 8, आज, सब चर्थे करम में है कि नहीं है, डेकyst संचाय के हैं आपको ये संचाय आवर्थी और शावर्थी डिशल रमानों को बालती। अलिवात सम्झते अजय हों गया कि दी गई आज़र्ति चर्ते करमें है तो इसको हम क्या बोलते हैं संचाइम आउरी और के समNky और में का प्रियाज करें अगर नीटक्षाmost करिए沃ण बें तो मिडिन नेकालना है मिडिन जो में सुत्र होता है मिनफ़ी निवर्ष अल्ध एन वाय टू माइन सी एफ बटे एफ गुने एच कोन क्या होता answer इन क्या होगा प्रिजनों की संख्या मद्यक वाले वर की बारम बालता कहला जर्थ कुल वर्का माप्त हलाएगा अरे वासन में इसी तकारक आपको एक सवाल वोक्स वाला सवाल मिलेगा देखे क्या पोल रहा है सवाल में क्या पोल रहा है कि स्राप्तांग दिया गया है और इतना दिया गया है तो इसका हम क्या निकालना है माध्यक निकालना है कि निकालना है माद्यकक निकालना। माद्गख रहां कैसे निकालेंगे सबसर्प दिखेंज्ञ रहे हैं दो है 4 है 1 और 20 तु Aura fad airet जांड्य-ई इसमझाइस पहला सवाल समझझाया तो चार 5 एक चीज़ आपको दूसरा ऐसा वी एगा देखिए उप्रवलांताव में नहीं है उन्तीस का च्छे है उन्तीस का थाइस है आठाइस का चोवी से तेटीस का पंदरह है लिए तो चार एक है पर चीज़ का इस टाइप को रहेगा प्राप्तांग आपको दिया रहें तो जब प्राप्तांग रहाएगा तो पहले हम किया अंग्यां सच्छाय औरती में बजलेंगे संचरी आवर्तिव में सबसे पहले संचाय आवर्ति इसको समस्चाइए भयास करते हैं सबसे पहले 20 है 25 है 28 29 लिए अब बिरादयु संख्या लिखा हुआ है 0 6 20 28 15 4 6 2 संचाई या परती कैसे निखालेंगे आगर्ती में से ही संचाय आगर्ती निकालते हैं सबस्क्राइब च्छे को जोड़ चितना हो जाएगा इस पचास में क्या करेंगे इस रातर में क्या करेंगे हम 15 जोड़ देंगे तो ज़िए संटान में हैं दो जोड़ तो नंटी नाइन हो जाएक आरी बासवन में यह क्या निकल गया अपको संचय आवर्थी फिरसे में बद आओ सबसे पराद च्छे का च्छे हो गया शे में जोर देगा चब्याइता स्था शेवन में डोड़ेंग दिए ज़ोड़ेंगे निकल गया में निकल गया इसका माध्यक निकलना है है ऑडिवास्वाइय। क्या सुप्रासमें, कहा है रोलिए और देखें बेए कितनी आया, कितनी 100 क्या है, पितनी 100 क्या हुग्या होगे है, वह गर नहीं हुआ सो कितना हो गया सम संख्या हो गया अधिवासन भी सो संख्या हो मतलब क्या वह इसमें क्या करेंगे हम तो सो एन वटे टू आइन टू एन प्लस वन वटे टू आ का बीज का वलोकर सुत्र हमने आपको देखे दिखाया था याद होगा आपको कि अगर सम संख्या हो तो एन वापद तो था एन वटे तूब बद का औसका माझन निकालते हैं क्या हो जाता है वह एक्सोएक एक्सोएक बटे दू क्या जाएगा 50.5, कि अगर्या हो जाएं कि शला रिखे यह जाएं कि अगर्ण ने आखना पकावलोका या किल बटे दुखे जिए देखें से पचासवा वली जो हमारे वेल्यों लिए वो ध्यान से दिखिए फचाटी यह हो गया इसका वेलू कितना ओगए अठाइस हो गया उसके बाद इसमें आएगा 51 माने 555.5 आ रहा आ आ उसके बाद का वलोकन एन बटे 2 एन प्लस और 2 मा वलोकन रहा हो जाएगा प्रिवाइब दुक्र में क्या आएगा इसके बाद यही आएगा जर में तो यह जोड़ दिजिए 28 और 29 को दोनों को जोड़ दिजिए कि कितना आजाएगा 28.5 ओजागा यह क्या कालागा आपको माध्यक तहला इस टाइप की में दो टाइप के आपको सवाल में अरिवासंग में नेक्स्ट वीडियो में इसका में सवाल है जो पूस आए भी तो यह में आता है लेकिन एक नंबर वाले में आता है दो नंबर वाले एक नमबर वाले में पूछा आता है एक शली ओके थैंक्यू